अब हम लोग पढ़ रहे हैं प्रश्नावली तीन दशमलव एक का क्वेश्चन नंबर थ्री, तीन, क्वेश्चन नंबर तीन पढ़ रहे हैं। और इस क्वेश्चन नंबर तीन में क्वेश्चन कहा है कि एक पहिया एक मिनट में 360 डिग्री परिक्रमा करता है, परिक्रमा करता है तो एक सेकंड में कितने रेडियन माप का कोण बनाएगा? तो एक मिनट में कितने रेडियन कोण का माप बनाएगा? चलिए आगे हम लोग देखते हैं कि कितने रेडियन के कोण का माप बनाता है। यहाँ हल में हम लोग देखते हैं, हल में सॉल्व में कि एक क्या करता है, एक परिक्रमण में, एक परिक्रमण में two pi radian, two pi radian का कोण बनाता है, का कोण बनाता है, टू पाई रेडियन का कोण बनाता है। इसलिए, इसलिए 360 परिक्रमण में, परिक्रमण 360 परिक्रमण में पहिए, पहिए 360 गुणे टू पाई रेडियन, रेडियन का कोण बनाता है, बनाता है, ठीक है, बनाता है। अब क्या करेंगे, इसी को 360 में हो जाएगा, तब यहाँ एक मिनट में, एक मिनट में, एक मिनट, एक मिनट में 360 गुणे टू पाई रेडियन का कोण बनाता, बनाता है। जब एक मिनट में इतना का बनाता है तो यही क्या करेगा, 60 सेकेंड में कितना का कोण बना देगा जी, जितना है उतना का कोण बनेगा, ठीक है। तो 60 सेकेंड में बनेगा, तो एक सेकेंड में, एक सेकेंड, एक सेकेंड में कितना का कोण बन जाएगा, 360 गुणे टू पाई बटा ये आकर साठवा भाग लग जाएगा, तो यह हो जाएगा सत, कितना होगा छिचा के छत्तीस, तो ये हो जाएगा छः गुणे टू पाई, ये हो जाएगा बारह पाई रेडियन का कोण बनेगा। ये आपका आंसर हो गया, ये आपका आंसर। क्वेश्चन नंबर अब चार पढ़ेंगे और क्वेश्चन नंबर चार में दिया है एक वृत्त जिसकी त्रिज्या कितना है, सौ सेमी है और 22 सेमी की लंबाई चाप वृत्त के केंद्र पर कितने डिग्री का कोण बनाएगी, जबकि पाई बराबर बाईस बट्टा सात है। तो मान लीजिए कोई एक वृत्त ले लेते हैं, यहाँ एक वृत्त बना लेते हैं, यहाँ एक वृत्त बना लेते हैं, ठीक है, एक वृत्त बना लीजिए यहाँ, ठीक है, वृत्त हो गया। और इसके केंद्र से देखिए, केंद्र से हमने यहाँ क्या किया कि यहाँ से केंद्र से एक यहाँ से त्रिज्या खींच दिया और एक यहाँ से कर दिया, ठीक है, कर दिया। यहाँ एक थीटा बना दीजिए और ये दिया है सौ, त्रिज्या दिया है सौ सेंटीमीटर ये वाला, ठीक है, सौ सेंटीमीटर दिया है। अब 22 सेंटीमीटर चाप, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक की लंबाई क्या है, 22 सेंटीमीटर दिया हुआ है चाप की लंबाई। अब हम लोग इसको हल कर देते हैं। हल में क्या लिखेंगे कि क्या क्या दिया है, तो चाप की लंब, चाप की लंबाई, चाप की लंबाई एल बराबर क्या दिया है, 22 सेंटीमीटर दिया है। और त्रिज्या कितना दिया है, त्रिज्या कितना आर बराबर कितना दिया है, तो 100 सेंटीमीटर दिया है। और आपको कोण ज्ञात करना है, थीटा ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ थीटा यानी कोण, कोण आपको ज्ञात करना है, यानी थीटा बराबर व्हाट, ठीक है, ये आपको ज्ञात करना है। तो फॉर्मूला जो होता है थीटा एक सूत्र होता है, सूत्र, सूत्र से यहाँ थीटा बराबर होता है एल बटा आर. क्या होता है, एल बटा आर, थीटा बराबर एल बटा आर हो जाएगा। तो यहाँ एल का मान क्या है, तो 22 है, और आर का मान क्या है, तो 100 है, ठीक है। आई जो मान होता है ये किसमें होता है, रेडियन, रेडियन में, तो ये भी रेडियन में हुआ, रेडियन में हुआ। इसको कटाना चाहते हैं तो आप कटा भी सकते हैं, ग्यारह दूना बाईस हो जाएगा, ये पचास दूना सौ हो जाएगा, यानी ग्यारह बटा पचास रेडियन, रेडियन हो गया। अब इसको क्या करिए, कोण में डिग्री में बदलना है तो ग्यारह बटा पचास गुणे एक सौ अस्सी बटा पाई, अब हो जाएगा डिग्री, डिग्री में आप लिखिएगा। अब डिग्री में लिखिएगा तो यहाँ से अब देखिए जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ आप क्या करिए ग्यारह गुणे अठारह बटा पाँच गुणे बाईस कर दीजिए, यहाँ गुणे सात, यानी पाई का मान जब रखिएगा तो ये चेंज हो जाएगा, तो ग्यारह दूना बाईस और यहाँ से नौ दूना अठारह, यहाँ हो जाएगा नौ गुणे सात बट्टा पाँच, नौ सते तिरसठ बटा पाँच, नौ सते तिरसठ बटा पाँच हो जाएगा। ये किसमें आ गया जी बाबू, डिग्री में आ गया, डिग्री में आ गया। तो अब इसको कटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तो इसको कटाएंगे तो देखिए कितना आ रहा है। अब इसे कटाइए, बारह पच्चीस साठ होगा कि नहीं होगा, बारह पच्चीस साठ हो जाएगा, तो ये आपका एगो डिग्री में हो गया। बारह पच्चीस अब तीन बच गया, तीन में अब साठ से तो बारह पच्चीस साठ छत्री अठारह, तो ये हो जाएगा तीन है, तीन बच रहा है, तीन में साठ से गुणा करें छत्री अठारह होगा, एक सौ अस्सी होगा। एक सौ अस्सी में आप फिर इससे पाँच से भाग करिएगा तो छत्तीस मर्द में कट जाएगा, यानी ये हो जाएगा आपको छत्तीस मिनट, यानी हो गया बारह और छत्तीस मिनट ये डिग्री में हुआ, डिग्री में हुआ, ठीक है। यानी डिग्री में इसको नहीं करते, इसको तो हो ही जाएगा। यहाँ इसको कटाएँगे तो ये सीधा सा कट सकता है दशमलव में भी आप लिख सकते हैं इसको, जैसे आप तिरसठ में भाग भाग दे सकते हैं पाँच से, पाँच पाँच एकम पाँच, एक तीन, पाँच दूना दस, तीन, अब दशमलव जीरो ती पाँच छक तीस, यानी इतना डिग्री में हो जाएगा। यानी इसको लिख सकते हैं, इसको भी इतना लिख सकते हैं, बारह दशमलव छः डिग्री भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये सही आपका उत्तर यहाँ होगा, मिनट में होगा, ठीक है। क्वेश्चन आप पाँच पढ़ेंगे, पाँच क्वेश्चन इसका पढ़ेंगे। एक वृत्त की, एक वृत्त जिसका व्यास चालीस सेंटीमीटर है, की जीवा बीस सेंटीमीटर है, लंबाई दिया है, तो इसके संगत छोटे चाप की लंबाई ज्ञात करें। लंबाई की है, जीवा बीस सेंटीमीटर लंबाई की है, तो याद रखिएगा जीवा जो है यहाँ से बीस, यही जीवा है इसका, बीस सेंटीमीटर लंबाई की है, और चालीस दिया है, इसे यहाँ लिखिएगा चालीस दिया है व्यास, तो व्यास दिया है, व्यास डी में चालीस दिया है, चालीस सेंटीमीटर, तो त्रिज्या कितना हो जाएगा, त्रिज्या आर बराबर कितना हो जाएगा, चालीस व्यास बाई टू, यानी कितना हो जाएगा बीस, यानी बीस सेंटीमीटर क्या हो जाएगा, ये भी बीस सेंटीमीटर हो जाएगा आपका त्रिज्या। अब ये जो है ए ओ बी के रूप में है, एक त्रिभुज के रूप में है, तो त्रिभुज जब बीस ये हुआ, ये भी बीस दिखा रहा है, तो इससे स्पष्ट क्या हो रहा है कि एक समबाहु त्रिभुज है। तो लिख सकते हैं त्रिभुज, त्रिभुज, त्रिभुज ओ ए बी एक समबाहु, समबाहु त्रिभुज है, लिख दिए। तो एंगल ए ओ बी समबाहु में प्रत्येक कोण कितना डिग्री का होता है, तो साठ डिग्री का होता है, तो इसका कोण कितना हो गया, साठ डिग्री का हो गया। तो अब साठ डिग्री का हो गया, तो हमको ज्ञात जो करना है, तो देखिए क्या करना है हमको, तो इसको रेडियन में बताना है पहले। तो रेडियन में करने के लिए हमको साठ डिग्री को रेडियन में करने के लिए क्या करेंगे, साठ गुणे पाई बाई एक सौ अस्सी रेडियन ये करना है। तो यहाँ से कट जाएगा, छत्री अठारह, तीन हो जाएगा, यानी pi by three radian, three radian हो गया। अब यहाँ चाप की लंबाई क्या है, चाप की लंबाई क्या है यहाँ, ए बी है, ए बी है, चाप की लंबाई क्या है, ए बी है। चाहे मान लेते हैं इसी में माना, माना चाप की लंबाई ए बी है, ठीक है, तो ए बी है, और इसी को ए बी बराबर एल भी लिख देते हैं, ए बी बराबर एल भी लिख देते हैं। तो यहाँ हो सकता है या, या ए बी को लिख सकते हैं, ए बी बराबर एल भी लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
तो यहाँ अब लेंगे केंद्र, केंद्र, केंद्र ओ, क्या ले लेते हैं, केंद्र ओ पर चाप द्वारा बना कोण, चाप द्वारा बना कोण कितना हो जाएगा, पाई बाई थ्री रेडियन। चाप द्वारा बना कोण पाई बाई थ्री रेडियन। तो चाप की लंबाई कितनी है, तो चाप की लंबाई यहाँ लिख देते हैं, चाप की लंबाई ए बी, ए बी बराबर अर्थात एल है, यानी एल भी लेते हैं तो एल बराबर क्या हो जाएगा हमारा, एल बराबर होता है आर थीटा, आर थीटा होगा तो आर थीटा, तो आर का मान कितना है वहां देख लीजिए, 20 सेंटीमीटर आपने लिखा था, 20 सेंटीमीटर, और थीटा का मान कितना है पाई बटा थ्री रेडियन, तो ये हो जाएगा 20 पाई बाई थ्री रेडियन, 20 बाई थ्री रेडियन आपका सही उत्तर हुआ, 20 by three radian. Question number अब छः पढ़ेंगे। छः में है, यदि दो वृत्त के समान लंबाई, यदि दो वृत्त के समान लंबाई वाले चाप अपने केंद्रों पर क्रमशः 60 डिग्री और 75 डिग्री के कोण बनाते हो तो उनकी त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात करिए। तो त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो यहाँ ग्राफ में आप देख रहे हैं कि यहाँ जो कोण बना है ये कहता है 60 डिग्री का कहता है कि बनाइए, तो यहाँ आप 60 कर दीजिए, 60 हो गया। अब सबसे पहले आप लिखिए जो दिया है, इसमें जो दिया है उसको लिख लीजिए। चाप की लंबाई मान लीजिए कि माना चाप की लंबाई बराबर एल है, एल ले लिए। चाप द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण कितने डिग्री का हो रहा है, तो 60 डिग्री का हो रहा है। तो चाप द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण बराबर 60 डिग्री का हो जा रहा है। तो 60 है, तो 60 है तो इसको रेडियन में करिएगा तो कितना हो जाएगा, तो ये पाई बाई थ्री हो जाएगा रेडियन। ये रेडियन में करिए, चेंज करिएगा तो पाई बाई थ्री रेडियन हो जाएगा। और इसकी त्रिज्या मान लीजिए, माना इनकी त्रिज्या कितनी है, बराबर आर वन है, ठीक है, आर वन है। तो आर वन है तो हम एल बराबर निकालते हैं, तो एल क्या है, चाप की लंबाई है, एल बराबर आर थीटा होता है, होता है ना। तो आर वन और आर वन आर और थीटा वन करेंगे, चूंकि इसमें दो कोण लिया गया है, एक 60 है एक 75 है, है ना, दोनों लिया गया है। तो यहाँ हम क्या कर सकते हैं कि आर के मान तो हमको पता नहीं है, तो लिखेंगे आर वन और थीटा का मान तो आप ज्ञात कर लिए हैं पाई बाई थ्री रेडियन, ठीक है, पाई बाई थ्री रेडियन। ये हो गया आपका पहला वृत्त मतलब इसको एक भी बना सकते हैं। अब दूसरा वृत्त वाला देखिए सामने कि इसको कहता है कि पचहत्तर डिग्री का है, पचहत्तर डिग्री का है। तो यहाँ दूसरा वृत्त इसको हम लिख सकते हैं पहला वृत्त और यहाँ लिख सकते हैं दूसरा वृत्त के लिए, है ना। तो माना यहाँ भी मान सकते हैं, माना माना त्रिज्या, त्रिज्या कितना है, त्रिज्या बराबर are to कर देते हैं, जबकि पहला में हमने आर वन माना है। और जब आर वन माना है तो चाप की लंबाई तो सेम रहेगा, तो यहाँ लिख देते हैं चाप की लंबाई बराबर एल ले लेते हैं। और चाप पर, चाप द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण, चाप द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण कितना डिग्री का है, तो पचहत्तर डिग्री। अब इसको रेडियन में चेंज करिए, तो रेडियन में चेंज करेंगे तो क्या करेंगे, पचहत्तर डिग्री या गुणे पाई बाई एक सौ अस्सी कर देंगे, रेडियन हो जाएगा। और इससे पच्चीस तिया पचहत्तर कर देंगे, या ये कट जाएगा, यानी पाँच से कटा दीजिए इसको, पच्चीस पाँच से कटा दीजिएगा तो पाँच कम पाँच दो पच्चीस पचास पच्चीस पचपन से कट जाएगा। और इसको कटा दीजिएगा तो ये आपका बारह से कट जाएगा। तो ये आ गया आपका पाँच पाई बटा बारह रेडियन, पाँच बटा यहाँ कट जाएगा। तो यहाँ देखिए पाँच एकम पाँच, अब पाँचा एक मर्त में पंद्रह, पंद्रह पच्चे पचहत्तर, आ यहाँ से कटाइएगा तो बारह से देखिए पंद्रह पच्चे पचहत्तर, तो पाँच से कटाते पाँच एकम पाँच, पंद्रह पच्चे पचहत्तर, यहाँ पंद्रह से पंद्रह पच्चे पचहत्तर, आप पंद्रह एकम पंद्रह तीन जीरो, पंद्रह दूना तीस, ये आपका हो गया। तब इसका मान इतना आ गया। दोनों का मान निकालने के बाद आप इसको समीकरण दो बना सकते हैं, जैसे आपने उसको एक बनाया। अब इसको कर सकते हैं समीकरण, समीकरण, समीकरण एक और दो, समीकरण एक को यहाँ लिखिए, समीकरण एक को, समीकरण एक को दो से विभाजित, विभाजित करने पर, जब करने पर तो समीकरण एक को दो से विभाजित करेंगे तो कितना हो जाएगा समीकरण आर, आर का मान। देखिए पहले ये हम नहीं लिखेंगे क्योंकि पहले तो इसको हम आपको रेडियन में आपका मान आ गया तो अब आपको are to निकालेंगे तब न लिखेंगे। Are to are one तो आपका निकला हुआ है, मान लीजिए कि यहाँ से आपने देख रहे हैं कि यहाँ एक निकाले हैं, एक यहाँ, तो यहाँ आप एल बराबर निकाल लिए हो, तो यहाँ भी तो एल बराबर चाहिए, तो एल यहाँ पहले निकाल लीजिए। तो एल निकालिएगा तो एल बराबर क्या होता है, तो एल बराबर होता है, एल बराबर होता है, यहाँ लिखते हैं एल बराबर होता है R one R two theta two होगा। तो थीटा टू का मान तो आप देख रहे हैं निकल गया है, तो आर टू और थीटा टू का मान है पाई पाँच पाई बटा बारह, ठीक है, इतना रेडियन में है, रेडियन, रेडियन में है। जब रेडियन मान ज्ञात हो गया तो अब क्या करेंगे कि समीकरण एक और दो की तुलना करेंगे, समीकरण एक और दो से क्या करेंगे, एल के मान में है आपका, आपका एल के मान में है आर वन और पाई बाई थ्री बराबर इसमें है R two pi by five pi by twelve, बारह है, तो आर वन बटा are to कर दीजिए और यहाँ कर दीजिए फाइव पाई बाई बारह और ये आ जाएगा तो थ्री बटा पाई हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, चार तीन बारह हो जाएगा, यानी पाँच बटा चार हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तो पाँच बटा चार होगा, यानी आर वन अनुपात are to हो जाएगा और ये हो जाएगा पाँच अनुपात चार हो जाएगा। ये आपका सही उत्तर हुआ।